Hello, welcome to study classes. तो जैसा आप लोगों को पता है कि 2023 का बोर्ड एग्ज़ाम अब कुछ ही महीनों में होने वाला है, तो इसी रिलेटेड आज का वीडियो होने वाला है। तो आज हम लोग बात करेंगे हिंदी पत्र के ऊपर, जो आप लोगों का आठ मार्क्स का आता है, किसी किसी बोर्ड एग्ज़ाम में फाइव मार्क्स का या टेन मार्क्स का भी आता है। तो आज हम बात करेंगे एक गंभीर मुद्दे पर, एक गंभीर विषय पर। तो जैसे कि आप लोगों को पता है, कई सारे क्षेत्रों में क्या होता है, कन्या भ्रूण हत्या होता है। भ्रूण में ही पता पता कर लिया जाता है। भ्रूण आप लोगों ने पता होगा साइंस में, तो भ्रूण में अगर कन्या होती है तो बहुत जगह उस भ्रूण को मार डाल दिया जाता है, ठीक है ना। ये समस्या, ये टॉपिक आप लोगों ने न्यूज़पेपर में और समाचार पत्रों में पढ़ा होगा। तो इसी सिलसिले में आपको एक आवेदन पत्र लिखना है, मतलब सॉरी एक पत्र लिखना है किसी एक एडिटर को, न्यूज़पेपर के एडिटर को, कि वो उस बारे में आप लोग अपने समाज को सचेत करना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एकदम अच्छे से कठिन शब्दों का प्रयोग बिल्कुल नहीं किया है, मैंने सरल शब्दों में एक स्टैंडर्ड रूप में लिखा है। आप लोगों को सही लगे तो आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। तो शीर्षक पर ही आप लोग लिखा हुआ है कि देश में बढ़ रही कन्या भ्रूण हत्या, ठीक है। कन्या भ्रूण हत्या पर चिंता व्यक्त करते हुए किसी प्रतिष्ठित समाचार पत्र के संपादक को पत्र लिखे। संपादक, देखिए संपादक जो होता है होता है वो एडिटर होता है। एडिटर को हम लोग हिंदी में कहते हैं संपादक, ठीक है। अच्छे अच्छे शब्दों का प्रयोग करेंगे तो प्रभाव डालेगा, जो आपका पेपर चेक करेगा ना उसके माइंड में प्रभाव डल, डलेगा कि आपने अच्छे शब्दों का प्रयोग किया है। तो क्या करना है, देश में बढ़ रही कन्या भ्रूण हत्या पर चिंता व्यक्त करते हुए किसी प्रतिष्ठित समाचार पत्र के संपादक को आपको पत्र लिखना है। तो पत्र कैसे लिखेंगे आप लोग, ये हम उसका format देखेंगे कि पत्र लिखने का format क्या होता है, ठीक है। तो सेवा में संपादक महोदय, इसके भी पहले आप लोगों को क्या लिखना है, इसके भी पहले आप लोगों को लिखना है कि आपका प, आपका पता लिखना है, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने यहाँ पे नहीं लिखा है, आप लोग अपने हिसाब से अपना अपना एड्रेस डाल सकते हैं। जैसे कि नई दिल्ली डाल दिया आपने, किसी मोहल्ले का नाम डाला, फिर नई दिल्ली, फिर डेट डाल दिया कि आप कौन सी डेट में इस खत को लिख रहे हैं। तो फिर उस पत को, मतलब सॉरी इस पते को लिखने के बाद आपको इस तरह से format बनाना है कि आ, सेवा में संपादक महोदय, नवभारत टाइम्स नई दिल्ली। नवभारत टाइम्स का नवभारत जो है वो एक समाचार पत्र का नाम है, जैसे दैनिक जागरण हो गया, इंडिया टुडे हो गया, ऐसे ऐसे बहुत सारे समाचार पत्र हैं, उसके संपादक को आप लोग आवेदन पत्र लिख रहे हैं, सॉरी पत्र लिख रहे हैं। तो संपादक महोदय नवभारत टाइम्स नई दिल्ली हो गया। विषय, कन्या भ्रूण हत्या की बढ़ती प्रवृत्ति के संदर्भ में, ठीक है। ये जो एक क्या कहेंगे हम लोग, ये जो एक सिस्टम बढ़ रहा है, ये जो भ्रूण हत्या का जो समर्थन कर रहे हैं लोग, उसकी चीज़ों को बढ़ते देखकर आप लोगों ने एक पत्र लिखा है। तो लिखना है आप लोगों को कि महोदय, सबसे पहले महोदय से स्टार्ट किया जाता है, तो आप लोगों को लिखना है सबसे पहले महोदय, आपके लोकप्रिय समाचार पत्र के माध्यम से मैं देश में बढ़ रही कन्या कन्या भ्रूण हत्या की प्रवृत्ति की ओर ध्यान आकर्षित करना चाहती हूँ। ठीक है, लड़के होंगे आप, अगर आप यदि लड़के होंगे तो करना चाहता हूँ, लड़की हैं तो करना चाहती हूँ। आपके लोकप्रिय समाचार पत्र के माध्यम से मैं देश में बढ़ रही कन्या भ्रूण हत्या की प्रवृत्ति की ओर ध्यान आकर्षित करना चाहती हूँ। अनेक लोग गर्भ में ही लिंग परीक्षण करवा कर कन्या भ्रूण होने की स्थिति में इसे मार डालते हैं। क्या करते हैं लोग कि देखते हैं कि लड़का है कि लड़की है, अगर लड़की है तो उसे भ्रूण में ही मार डाल दिया जाता है। ऐसे केसेस आपने कई सारे पढ़े होंगे। ठीक है, ऐसा करने वाले गरीब या निर्धन लोग ही नहीं बल्कि धनी वर्ग और पढ़ा लिखा वर्ग भी इसमें बराबरी का हिस्सेदारी करता है। आप लोगों ने पढ़ा होगा कि अरे बहुत गरीब लोग होंगे तो कन्या होगी, लड़की होगी तो बाद में चलकर दहेज देने की एक चिंता हो जाती है कि भाई लड़की होगी तो उसका शादी करवाना है, उसके पढ़ाई लिखाई में, उसके बड़े होने में तो जितना खर्च है ही है, लेकिन उसकी शादी करने के दौरान हमें दहेज देना होता है, तो लड़की को पहले ही मार दो, ठीक है ना, ऐसा एक चीज़ चलता है। तो ये बात ही दहेज देने की जो बात है वो निर्धन लोगों में, जो गरीब लोग हैं उसके दिमाग में चलेगी, जो एकदम दिमागी हालत जिसकी ठीक नहीं है वैसे लोग सोचेंगे। लेकिन आजकल क्या होता है ना, आजकल आप लोग देखेंगे कि धनी वर्ग जो बहुत अमीर है और पढ़ा लिखा वर्ग में भी ऐसी भ्रूण हत्या के केसेस आ रहे हैं। तो आप लोगों को ऐसा, आप लोग ऐसा लिख सकते हो कि ऐसा करने वाले गरीब या निर्धन लोग ही नहीं बल्कि धनी वर्ग और पढ़ा लिखा वर्ग भी इसमें बराबरी का हिस्सेदारी करता है। समाज का यह दृष्टिकोण, समाज का समाज का ये दृष्टिकोण अत्यंत रूढ़िवादी एवं पिछड़ा हुआ है। ठीक है, ये जो दृष्टिकोण है ना कि सिर्फ कन्याओं को मार दिया जाता है, तो ये जो दृष्टिकोण है, ये जो एक विचार हमारे मन में पनप गया है, तो ये दृष्टिकोण काफ़ी बुरा है, काफ़ी पिछड़ा हुआ है। अतः समाज के बौद्धिक एवं तार्किक लोग, जो समाज के बुद्धिजनक लोग हैं, जिसके पास बुद्धि है, जिस जो जिसको तर्क वितर्क करना आता है, तो उसे हम तार्किक लोग कहते हैं। जिसके पास बुद्धि हो उसे हम लोग बौद्धिक लोग कहते हैं। ठीक है, अतः समाज के बौद्धिक एवं तार्किक लोगों का कर्तव्य है कि वे सरकार एवं प्रशासन के साथ मिलकर कन्या भ्रूण हत्या को समर्थन करने वाले लोगों के विरोध में कठोर कार्रवाई करे। ठीक है, ये आप लोगों को लिखना है। जो समाज के अच्छे लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, जो इसका विरोध करना जानते हैं, जो इसको बुरा मानते हैं, वो लोग क्या करें, वो ऐसे लोगों का विरोध करे, वैसे लोगों को समझाए जो इसके समर्थन में, जो भ्रूण हत्या के समर्थन में है। अच्छे लोग इनको समझा सकते हैं, इस चीज़ को रोक सकते हैं, इस चीज़ के ऊपर कानून बना सकते हैं। सरकार का काम ही होता है कि कानून बनाए, कानून पारित करे, तो इसके ऊपर भी कठोर से कठोर कानून पारित किया जाना चाहिए। तो हम एक एडिटर को, एक संपादक को कह रहे हैं कि आप अपने समाचार के माध्यम से, समाचार पत्रों के माध्यम से इस बात को, इस मुद्दे को उठाए समाज में कि ये कितना ज़रूरी है इस पर बात करना, ठीक है। अब अपनी बात लिख लेंगे, फिर आप लोग लिख सकते हैं इधर लेफ्ट हैंड में, लेफ्ट साइड में लिख सकते हैं कि धन्यवाद भवदिया। भवदिया अगर आप लड़के हैं तो भवदिया लिखेंगे, लड़की है तो भवदिया लिखेंगे, फिर अपना नाम, ठीक है। बस आपको इतना ही करना है। आई होप आप लोगों को ये format समझ में आ गया होगा। कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम होता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके लिख सकते हैं। किसी भी और टॉपिक पे अगर आप लोगों को आवेदन पत्र चाहिए तो वो भी आप लोग मुझे बता सकते हैं। किसी अन्य विषय में कोई भी दुविधा हो तो भी बता सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूलना, एंड आप लोग मेरे Instagram अकाउंट को भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ भी मैं अपडेट देते रहती हूँ। तो बस आज के लिए इतना ही।